क्रेडिट स्कोर शिक्षा वा प्रशिक्षन मॉड्यूल क्रेडिट स्कोर की गणना कैसे की जाती है आपके क्रेडिट स्कोर की गणना के कई कारक होते हैं इन में से 5 प्रमुख कारक जो आपके क्रेडिट स्कोर को प्रभावित करते हैं वे कुछ इस प्रकार है एक भुक्तान का इतिहास विलम से भुक्तान करना या आपकी EMI में तु और यह आपके स्कोर को नकारात्म ग्रूब से प्रभावित करता है। सीमा से अधिक क्रेडिट का इस्तिमाल करने से आपका क्रेडिट स्कोर कम हो सकता है। बैंक कम्पनिया उन ग्रहकों को प्राथ मिक्ता देती हैं जिनका क्रेडिट उप्योगिता अनुपात 30-40 विसदी के बीच हो यानि यह अनुपात जितना कम होगा आपके लिए लोन लेना उतना ही आसान होगा। 3. क्रेडिट मिक्स Secured Loans जैसे Auto या Home Loan और Unsecured Loans जैसे Credit Card या Personal Loan के बीच संतुलन रखने से आपके Credit Score पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। 4. कई Loan और Credit Card के लिए आविदन करना 5. बार-बार विविद Loan और Credit Card के लिए आविदन करना यह दर्शाता है कि आप पर रिण का भार बढ़ चुका है जो आपके Score को नकारात्मक ग्रूप से प्रभावित करेगा। 5. आज Credit इतिहास की उम्र भी एहम होती है। इसका अर्थ यहाँ है कि आपका Loan अकाउंट या फिर Credit जिसका आप इस्तिमाल करते हैं वह कितना पुराना है। एक अच्छा Credit इतिहास दर्शाता है कि आप एक जिम्यदार उधार करता हैं और आप लंबे समय से अपनी बकाया रकम का भुकतान कर रही हैं। तो क्या खराब स्कोर का मतलब भविश्य में किसी भी बैंक से लोन नहीं मिलना है वह आप लोन के लिए आविदन करते हैं। बैंक और विद्ध कंपनिया आपकी Credit Report और Credit Score की जांच करती हैं। अगर आपका Credit Score 700 से उपर है और आपके दस्तावेज पूरे हैं तो वे आपको लोन देने के लिए तयार हो जाएंगे। लेकिन अगर आपका Score 700 से कम है तो लोन आविदन अस्विकार कर दिया जाएगा। यदि हैं 500 से नीचे है तो आपको लोन मिलने की कुझाईश ना के बराबर हो जाएगी। यदि स्कोर 600 से 700 के बीच है तो कुछ विद्धिया कमपनिया लोन देने पर विचार कर सकती हैं। लेकिन फिर वे अपनी शर्तों पर जोर दे सकते हैं। जैसे आवेदन में लिखी राशी से कम राशी देना या सुरक्षा के तौर पर कुछ रकम जमा करवाना या उच्च ब्याज पर लोन देना। ऐसी परिस्तिती से बचने के लिए आपको नियमित रूप से अपने क्रेडिट स्कोर पर काम करना चाहिए। अगर आप अपना क्रेडिट स्कोर चेक करना चाहते हैं तो दी गई लिंक पर जाएं।